ओम नमस्षिवाय जै महाकाल दोस्तों साल का पहला बड़ा पर्व मकर संक्रांती को ही माना जाता है इस साल मकर संक्रांती का पर्व 14 को नहीं बलकि 15 जन्वरी को मनाय जा रहा है इस दिन सूरी भगवान उत्रायन में होते हैं इसलिए दान आदी का महत भी बढ़ जाता है दो दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपकी दुकान का किसी ने बंधन कर दिया है चार दिन अच्छी चल रही है तो चार दिन बिल्कुल कमाई नहीं हो रही है तो या फिर आपके यहां कोई ऐसा ब्यक्त है जिसकी तब चार दिन ठीक है चार दिन फिर खराब वो ब्यक्त ठीक तो मकर संक्रांती के दिन सूरी का जो उत्तरायन प्रवेश है मकर के अंतरगत वो दुपहर में लगभग धाई से तीन बजे की करीब आएगा तब मकर संक्रांती के दिन मकर राशी में जब सूरी प्रवेश करेगा तब दुपहर के धाई से तीन बजे की करीब आप थोड़ा सा काला तिल लेना एक बवूल का कांटा ले लेना और किसी भी ब्रच की पांच पत्तिया ले लेना उसको लेकर अपने दुकान पर से या जो व्यक्ति बिमार चल रहा है उस पर से 21 बार उतार कर या उससे सपर्स कराकर अउधूतेशन महादेव का नाम लेकर उतार लेना है क् कि संकर भगवान की अउधूतेशन महादेव का नाम लेनी से ब्यापार में ब्रदी भी होती है और गंभी से गंभी विमाई से छुटकारा भी मिल जाता है तो जब आप इन समसमागरियों सहित उस ब्यक्ति पर से या दुकान पर से 21 बार उताल ले तो उसको ले जाकर किसी ब संकरांती का दिन बहुत ही लापकारी सावित होगा करना यह है कि आपको समी पत्र की पांच पत्ति लेना है बेल पत्र की 11 पत्ति सूरी पर से साथ बार घुमा करके सूरी भगवान का श्मनुट करते हुए साथ ही शिव पुरान का मूल मंत्र स्री सिवाय नमस्तु भ्यम ब जमीन वो आपको लोटा देगा जिनकी हाथ पर कांपते रहते हो यह सिर हिलता रहता हो वो लोग यदि मकर संक्रांती के दिन काली मिर्च को पीस कर फिर जल में डाल कर सूरी को अर्ग दें उसके बाद जब आप सूरी भगवान को जल चढ़ा दें फिर जो जल पर तीव पर ग से कम 14 लोगों से ओम नमस्षिवा जरूर बोलें या फिर राम राम या राधे राधे जरूर बोलो क्योंकि सास्त्र कहता है कि मकर संक्रांती के दिन जो ब्यक्ति मकर संक्रांती के दिन 14 लोगों से सिवाय नमस्तो भ्याम ओम नमस्षिवा राम राम या राधे राधे बोल देता है उसके सारे रोग समाप्त हो जाते हैं, दूसतो सास्त्र यहां तक कहता है जिनका परिवास छूट रहा हो भाई-भाई में बिवाद हो रहा हो, सासबों में अक्सर नोक-ञोग हो जाती हूँ, दिवरानी जिठानी में ना बनती हो वो यदि मकर संक्रांती के दिन एक लोटा जल में काली तिल डाल कर और उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल कर संकर भवान को चढ़ा देते हैं तो उससे उनका परिवार हमेशा जुड़ जाता है दुबारा कभी वी सास्वहों में नोग संध्या को जिसका बच्चा बड़ा हो गया हो फिर भी पलंग पर मूत्र कर लेता हूँ बहुत इलाज करवाली या फिर भी वो सोतेवक्त मूत्र कर देता हूँ या फिर जिन माकिस्तनों में बच्चे को दूध पिलाने के लिए इस्तनों में दूध ना आता हो उनके लिए मकर संक्रांती के दिन साम को गुड को पानी में मिला कर सीवजी पर लेपन कर दू यहीं सिवलिंग पर और उसी हाथ को बच्चे को मंदिर के बाहर चटा दू फिर वो बच्चा पलंग पर कभी भी मोतर नहीं करेगा और वही यदि जिस मा के स्तन में बच्ची को दूद पिलाने के लिए दूद नहीं आता है वही हाथ चड़ा दिया जाए तो इस तन में दूद हाना प्रारम हो जाता है ये उपाय आप मकर संकरांती के दिन जरूर कर सकते जिनको ये ऐसी दिक्कत होती है वहीं जिन लोग को जादा सुगर की परिशानी हो यदि मकर संकरांती के दिन काला तिल संकर भगवान की सिवलिंग पर समर्पित कर दें और समर्पित करते समें संकर भगवान का एक नाम है हा प्रावाइब तो वापस सिवलिंगपर चढ़ाय तिल को कटोरी में उठाकर घहल ले आना और तीन दिन तक लगातार सुभा की समय तोड़ा-थोड़ा करके खाईएगा दोस्तों आपका सुगर अपने महादेव पर आ जाएगा हर हर महादेव